सो दोस्तों फाइनली यूट्यूब का जो हमारे पास शॉर्ट वीडियो प्लेटफॉर्म है वो इनेबल हो चुका है। आपने देखा होगा बहुत सारी वीडियोस यूट्यूब पे अपलोड हो गई, लेकिन सबने बस अनाउंसमेंट किया, किसी के पास था नहीं। बट लकीली हम लोगों के पास ये चीज़ आ चुकी है बीटा वर्जन में। तो मैं आपको इस वीडियो में पूरा कंप्लीट दिखाऊंगा कि कैसे इसे यूज़ करना है और कैसे आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और जिन लोगों का अभी नहीं आया है तो यूट्यूब की गाइडलाइंस ये है कि आप सिर्फ पंद्रह सेकंड की एक वीडियोज़ बनाएं और हैश टैग शॉर्ट्स लिख के आप डाल दें वहाँ पर, वो चीज़ें वहाँ पर जाएंगी और वहाँ पर दूसरा वो आपका इनेबल हो जाएगा। और मेरे लिए आया था महात्मा जी टेक्निकल के लिए कि आपको एक सेमिनार्स में इंट्रोड्यूस किया गया है, उसमें आपको सिखाया जाएगा कि क्या कैसे है, फिर आप लोगों को बता सकते हैं। तो मैं फिर वो भी लर्निंग्स लूँगा, क्योंकि मैं कहीं ना कहीं आप लोगों को सिखाने के लिए जुड़ा रहता हूँ। सारे स्टूडेंट्स हैं किस तरीके से यूट्यूब पे काम करना, तो मैं ट्रेनिंग्स ऐसी हमेशा लेता रहता हूँ, जो कि आप स्क्रीन पर भी देख पा रहे हैं कि मैंने वो चीज़ ली है। तो चलिए इस वीडियो में पूरा सीखते हैं कि किस तरीके से शॉर्ट्स का आपको यूट्यूब पे यूज़ करना है।
So hello students, welcome to We Make Creators. तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं यूट्यूब के नए फीचर के बारे में जो कि अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ है, जिसका नाम है youtube shorts. तो आपको ये youtube shorts का ऑप्शन यूट्यूब ऐप में ही मिल जाएगा। तो अभी जैसा कि ये रिसेंटली लॉन्च हुआ है तो अभी ये बीटा वर्जन में है जो कि डेवलपिंग स्टेज है इसका। तो ये कुछ यूजर्स को ही मिला है, तो मैं उन यूजर्स में से एक हूँ, इसीलिए मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ कि youtube shorts क्या है, इसके क्या क्या फीचर्स है, आप कैसे youtube shorts की मदद से वीडियो बना सकते हैं, स्लो मोशन, फास्ट मोशन, सब डिटेल में बताऊँगा। तो आप बस इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और आपको सब चीज़ समझ में आ जाएगा। तो आप सबसे पहले यूट्यूब को अपडेट कर लीजिए। अपडेट करने के बाद आपको यहाँ पे प्लस आइकन मिलेगा, तो आप प्लस आइकन को टैप करेंगे तो आपको यहाँ पे वीडियो और लाइव का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे वीडियो और लाइव का ऑप्शन मिलने के बाद मैं वीडियो में टैप करता हूँ। तो इसके बाद जो इंटरफेस मुझे मिल रहा है ये आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि ये बीटा वर्जन है और आपके पास अभी बीटा वर्जन नहीं होगा। तो मैं यहाँ पे क्रिएट अ शॉर्ट वीडियो में टैप करता हूँ, तो इसके मदद से मैं यहाँ पे एक शॉर्ट वीडियो बना सकता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास बहुत सारे ऑप्शंस आ जाते हैं, जैसे कि स्पीड, टाइमर, रिकॉर्ड करने का, और आप यहाँ पे अपने गैलरी से भी अपलोड कर सकते हैं किसी भी वीडियो को। तो अभी मैं फ़िलहाल स्पीड के ऑप्शन को दिखा देता हूँ। तो अभी मैं स्पीड में जाता हूँ और यहाँ पे मैं ज़ीरो पॉइंट थ्री एक्स रखता हूँ जो कि स्लो मोशन है, और यहाँ पे थ्री एक्स है जो कि फास्ट मोशन है। तो मैं ज़ीरो पॉइंट थ्री एक्स रखता हूँ और इसको शूट करना चालू कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से शूट हो रहा है। तो अभी मैं इसको पॉज कर देता हूँ, ओके। फिर इसके बाद मैं थ्री एक्स में आ जाता हूँ और फिर मैं इसको फिर से स्टार्ट कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से आप स्पीड बदल सकते हैं पॉज करके। तो अभी मैं इसको फिर से स्टॉप कर देता हूँ और यहाँ पे मैं नेक्स्ट पे टैप करता हूँ। तो यहाँ पे ऑफकोर्स मेरा आवाज़ भी रिकॉर्ड हुआ होगा, तो अगर आपको आवाज़ आए तो उसके लिए माफ़ कर देना। तो अभी हम लोग नेक्स्ट में टैप करते हैं। तो आप देख सकते हैं नेक्स्ट में टैप करने के बाद कुछ इस तरीके का वीडियो प्ले होने लग जाता है। तो अभी मैं फिर से नेक्स्ट में टैप करता हूँ।
और दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये पूरी वीडियोस, बीच में आपको इन्फॉर्मेशन दे दूं कि अब हमारा जो कोर्स था वो टेंथ अक्टूबर को क्लोज हो रहा है यूट्यूब का भी, यानी कि यूट्यूब का कोर्स दस अक्टूबर के बाद आपको नहीं मिलेगा जो एडवांस कोर्स है। प्राइस इसकी थी साढ़े चार हज़ार रुपये, लेकिन इसकी प्राइस अब फाइनल कर दी गई है ढाई हज़ार रुपये में, यानी कि अब टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ का ये कोर्स है और टेंथ अक्टूबर के बाद नहीं मिलेगा, ना ही इसकी प्राइस कम होगी। अगर हो गई तो पूरे पैसे मैं वापस कर सकता हूँ आपको। तो it means कि क्लियर है कि दस अक्टूबर को ये कोर्स क्लोज हो रहा है और इतने सारे स्टूडेंट ने बेनिफिट लिया। अगर आप अब इसके डिमांड के कैपेबल हैं तो टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड में आप ये बेनिफिट ले सकते हैं। और इसके अलावा बहुत सारी बेनिफिट्स है, जैसे कि होस्टिंग भी हम आपको एक साल की फ्री दे रहे हैं अगर आपका कोई वेबसाइट हो, जैसे डिजिटल मार्केटिंग अगर आपने हमारा कोर्स ले लिया, और बहुत सारी चीज़ें जो आने वाले वीडियो में समझाऊंगा। लेकिन क्विक एक जल्दी से मुझे आपको देना था कि कोर्स क्लोज हो रहा है, सिर्फ ढाई हज़ार का है, कॉल करके आप अपनी सीट्स बुक कर सकते हैं।
तो फिर से नेक्स्ट में टैप करने के बाद यहाँ पे ऐड डिटेल्स का ऑप्शन आता है। तो ये ऐड डिटेल्स के ऑप्शन को मैं थोड़े देर बाद एक्सप्लेन करूँगा, अभी मैं बैक चलता हूँ। तो चलिए अब हम लोग बैक आ गए। इसके बाद मैं आपको टाइमर के ऑप्शन को भी दिखा देता हूँ। हम लोग टाइमर में जाते हैं तो यहाँ से टाइमर में आप काउंटडाउन को सेट कर सकते हैं। तो इसमें थ्री सेकंड, टेन सेकंड और ट्वेंटी सेकंड का ऑप्शन मिल जाता है। फिर यहाँ पे नीचे आपको स्टॉप पॉइंट का भी ऑप्शन मिलता है, आप चाहे तो अपने पॉइंट को स्टॉप कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि मुझे दस सेकंड का वीडियो बनाना है तो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं कि दस सेकंड बाद ये अपने आप स्टॉप हो जाए। तो अभी मैं इसको सेट कर देता हूँ लगभग दस सेकंड में। तो आप देख सकते हैं दस सेकंड में सेट नहीं हो सकता क्योंकि ऑलरेडी 14.1 सेकंड तक सेट हो चुका है। अभी फ़िलहाल मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ यहाँ से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं रिकॉर्ड बटन के साइड में डिलीट का ऑप्शन है, मैं डिलीट में टैप करता हूँ तो यहाँ से डिलीट हो जाता है। अगर आपको लगता है कि आपने गलती से डिलीट कर दिया तो यहाँ पे रीडू का भी ऑप्शन मिलता है, आप सिंपली रीडू में जाइए और ये वापस बैक आ जाएगा। तो अभी मैं इसको फ़िलहाल डिलीट ही कर देता हूँ क्योंकि मुझे वीडियो नहीं चाहिए। फिर इसके बाद मैं फिर से रिकॉर्ड में टैप करने से पहले टाइमर में जाऊँगा और यहाँ पे टाइमर में सेट कर देता हूँ थ्री सेकेंड, ओके। फिर इसके बाद मैं इसको थोड़ा सा पीछे लेके जाता हूँ, पंद्रह सेकंड से दस सेकंड में ला देता हूँ। तो आप देख सकते हैं मैंने इसको दस सेकंड में ला दिया है। फिर इसके बाद मैं स्टार्ट में टैप करता हूँ तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से स्टार्ट हो जाता है काउंटडाउन। फिर इसके बाद रिकॉर्डिंग अपने आप स्टार्ट हो जाता है। तो अभी मैं इस रिकॉर्डिंग को पॉज कर देता हूँ। ओके, ये पॉज हो चुका है। अब इसके बाद हम लोग नेक्स्ट में टैप करेंगे तो ये वीडियो सिमिलरली उसके जैसा ऐड डिटेल्स पे खुल जाएगा, जिसमें हम लोग इस वीडियो को और ट्रिम कर सकते हैं और फिर टाइटल के थ्रू अपलोड कर सकते हैं। तो अभी फ़िलहाल मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ। फिर इसको कैंसिल करने के बाद आपको नीचे एक और आइकन मिलेगा स्विच का, जिससे आप कैमरे को स्विच कर सकते हैं। आप फ्रंट कैमरा को स्विच कर सकते हैं और फिर रियर कैमरा में फिर से जा सकते हैं। फिर इसके बाद मैं आपको एक और ऑप्शन के बारे में बताता हूँ जिसका नाम है अपलोड। यहाँ पे आपको अपलोड का ऑप्शन मिलता है, मैं अपलोड में जाता हूँ। तो यहाँ पे मैं आसानी से अपने गैलरी में जो भी वीडियो है उसको यहाँ पे अपलोड कर सकता हूँ। तो चलिए मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो इसको सेलेक्ट करने के बाद सबसे पहले मुझे ट्रिम का ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ पे मैं इसको ट्रिम कर देता हूँ एक दो सेकंड। फिर इसके बाद मैं नेक्स्ट में टैप करता हूँ। तो नेक्स्ट में टैप करने के बाद यहाँ पे ऐड डिटेल्स का ऑप्शन खुल जाता है, जहाँ पे मैं यहाँ पे डिटेल्स ऐड कर सकता हूँ। तो यहाँ पे डिस्क्रिप्शन छोड़ के बाकी सब आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, जैसे कि टाइटल हो गया और भी बहुत चीज़ें, तो मैं अभी बता देता हूँ। तो देखिए ये ऐड डिटेल्स का पेज लोड हो चुका है। यहाँ पे आपको टाइटल का ऑप्शन मिलता है, मैं चाहे तो यहाँ पे टाइटल ऐड कर सकता हूँ। तो जैसे कि मैं लिख देता हूँ यहाँ पे क्लाउड। तो चलिए मैंने यहाँ पे क्लाउड लिख दिया, ओके। फिर इसके बाद आपको ऐड डिस्क्रिप्शन का ऑप्शन मिलता है, आप चाहे तो इसमें डिस्क्रिप्शन ऐड कर सकते हैं। तो जैसा कि अभी मैंने बोला था इसमें डिस्क्रिप्शन ऐड नहीं कर सकते, तो सॉरी वो गलती से मैंने बोल दिया था, आप इसमें डिस्क्रिप्शन ऐड कर सकते हैं। फिर इसके बाद आ जाता है पब्लिक रखना है, अनलिस्टेड रखना है, प्राइवेट रखना है, आपको जिस टाइप का रखना है आप उस टाइप का इसमें रख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको शेड्यूल का भी ऑप्शन मिल जाता है। फिर इसके बाद हम लोग इसको कैंसिल कर देते हैं और इसको पब्लिक में रहने देते हैं। फिर यहाँ से आप इसका लोकेशन भी सेट कर सकते हैं। तो अभी मैं इसके लोकेशन को सेट नहीं करता हूँ। तो यहाँ पे ऐड टू प्ले भी आप चाहे तो इसमें प्ले बना के डाल सकते हैं। ओके, हम लोग बैक चलते हैं।
फिर इसके बाद आप चाहे तो इस वीडियो को अपलोड भी कर सकते हैं। यहाँ पे अपलोड का आपको ऑप्शन मिल रहा है, मैं यहाँ से डायरेक्टली अपलोड कर सकता हूँ। तो अभी मैं फ़िलहाल बैक चलता हूँ क्योंकि मुझे अपलोड नहीं करना है, इसको डिस्कार्ड कर देते हैं, ओके। फिर इसमें फिर से बैक चलते हैं। तो इसके बाद हम लोग फिर से क्रिएट अ शॉर्ट वीडियो में टैप करते हैं और मैं आपको और भी कुछ बता देता हूँ। जैसे कि इसमें और भी फीचर्स आने वाले हैं, जैसे कि आप ऑडियो ऐड कर सकते हैं सिंपली यूट्यूब लाइब्रेरी से डायरेक्टली आप यहाँ पे ऐड कर पाएंगे। यहाँ पे फिल्टर्स का भी ऑप्शन दिखाएंगे पर लेकिन वो अभी आया नहीं है क्योंकि अभी ये डेवलपिंग स्टेज में है, तो ये बहुत जल्द आ जाएगा। तो आप जस्ट इसके लिए वेट कीजिए और इसका जब भी नया वर्जन आ जाएगा मैं आपको उसका डिटेल में एक्सप्लेनेशन दे दूंगा कि उसको कैसे यूज़ करना है, वीडियो कैसे अपलोड करना है, कौन से फिल्टर्स अच्छे हैं वगैरह वगैरह, पूरा डिटेल में आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। तो मुझे उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा कि आपको youtube shorts को कैसे चलाना है। तो अभी फिलहाल तो ये आया नहीं है, तो जब भी आएगा इसका नया वर्जन मैं आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दूंगा, फिल्टर्स को कैसे यूज़ करना है, ऑडियो लाइब्रेरी से म्यूजिक कैसे लेंगे और वगैरह वगैरह जो भी नए नए फीचर्स रहेंगे। तो अभी तो बहुत सारे फीचर्स नहीं आए हैं, तो जब भी आएगा फुल डिटेल में आपको एक्सप्लेनेशन मिल जाएगा। तो इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। Thank you so much for watching this video.